समरूपी चित्र, ज्यामितीय चित्रों में समरूपता की रेखाएँ। ज्यामितीय चित्रों में समरूपता की रेखाएँ, रेखाखंड। चित्र में समरूपक रेखा एक है। चित्र द्विभाजक एल के लंबवत के साथ समरूपी है। एक कोण। चित्र में समरूपक रेखा एक है। चित्र ओसी द्विभाजक कोण के साथ समरूपी है। एक समद्विबाहु त्रिभुज। चित्र में समरूपक रेखा एक है। चित्र लंबवत कोण के द्विभाजक के साथ समरूपी है। मध्य एक्सएल है। अर्धवृत्त। चित्र में समरूपक रेखा एक है। चित्र व्यास XY लंबवत द्विभाजक एल के साथ समरूपी है। पतंग। चित्र में समरूपक रेखा एक है। चित्र विकर्ण QS के साथ समरूपी है। समद्विबाहु असमानांतर चतुर्भुज। चित्र में समरूपक रेखा एक है। चित्र दो समानांतर भुजाओं AB और DC के मध्य बिंदु से रेखा L के जुड़ने के साथ समरूपी है। आयत। चित्र में समरूपता की रेखाएँ दो है। चित्र विपरीत भुजाओं के मध्य बिंदुओं के साथ रेखाएँ L तथा M के मिलने से समरूपी है। समचतुर्भुज। चित्र में समरूपता की रेखाएँ दो हैं। चित्र के विकर्ण AC के साथ चित्र समरूपी है। समबाहु त्रिभुज। चित्र में समरूपता की रेखाएँ तीन हैं। तीन मध्य PU, QT और RS के साथ चित्र समरूपी है। वर्ग। चित्र में समरूपता की रेखाएँ चार है। दो विकर्ण तथा विपरीत भुजाओं के मध्य बिंदु के साथ चित्र समरूपी होते हैं। वृत्त। चित्र में समरूपता की रेखाएँ अनंत है। सभी व्यासों के साथ समरूपी है। व्यवस्थित बहुभुज यानी कि समबाहु त्रिभुज, वर्ग, समचतुर्भुज, व्यवस्थित पंचभुज, व्यवस्थित षष्ठभुज आदि समरूपी है।
जिनमें से सबसे पहले हम देखते हैं त्रिभुज को। हमें पता है त्रिभुज की कुल तीन भुजा होती है तथा तीन समरूपता की रेखा। उसी तरह से एक और बहुभुज को लेते हैं जो कि है वर्ग। वर्ग की कुल चार भुजा होती है तथा चार समरूपता की रेखाएँ। समचतुर्भुज। समचतुर्भुज की चार भुजा होती है तथा समरूपता की चार रेखाएँ होती है। चलिए एक और बहुभुज का उदाहरण लेते हैं जो कि है पंचभुज। पंचभुज की कुल भुजा पाँच होती है और पाँच समरूपता की रेखाएँ भी होती है। अंत में सबसे आखिरी बहुभुज को लेते हैं जो कि है षष्ठभुज। हमारे उदाहरण में षष्ठभुज की छह भुजा होती है तथा छह समरूपता की रेखाएँ। कुछ चित्र जैसे विषमबाहु त्रिभुज और समानांतर चतुर्भुज के समरूपता की रेखाएँ नहीं होती है। ध्यान दे, समद्विबाहु त्रिभुज के दो बराबर भुजाएँ तथा कोण होने से केवल समरूपता की एक रेखा को दर्शाता है। आयत के विपरीत भुजाएँ बराबर तथा सभी 90 डिग्री कोण समरूपता की दो रेखा को दर्शाता है। समबाहु त्रिभुज के तीनों भुजाएँ तथा कोण बराबर होने से समरूपता की तीन रेखा को दर्शाता है। वर्ग के चारों भुजाएँ बराबर तथा सभी कोण 90 डिग्री होने से समरूपता की चार रेखा को दर्शाता है। समानांतर चतुर्भुज के विपरीत तथा समानांतर भुजाएँ बराबर होने से समरूपता की कोई रेखा नहीं दर्शाता है। वृत्त समरूपता की अनंत रेखाओं को दर्शाता है। ज्यामितीय चित्रों में समरूपता की रेखाएँ। नीचे के कुछ आकार की समरूपता का एक तथा कुछ के अधिक अक्ष होते हैं। कौन सी कला की समरूपता का अक्ष एक है? एक एक करके समरूपता की अक्ष की जाँच करते हैं। अक्ष एक की समरूपता एक है। चित्र दो की अक्ष की समरूपता एक है।
चित्र तीन में अक्ष की समरूपता शून्य है। चित्र चार में अक्ष की समरूपता शून्य है।